नमस्कार दर्शको आज की वीडियो गौतम बुद्ध जी के अपमान करने के लिए नहीं बनाए गई है बलकि उन तथा कतित नव बौद्धों के लिए बनाए गई है जो अक्सर हमारे सनातन धर्म में विज्ञान लूना करते है और कुतर क्या करते है लेकिन इनको आज में द यह देखते हैं इनके गरंतों में लिखा क्या है सबसे उत्तम विज्ञान का पहला सबूत यह है कि अक्सर कुछ नव बहुत हमारे पुरानों पर आक्षर प्लगाई यह करते है कि तुम्हारे यहां से तो यह प्रकट हो जा रहे तुम्हारे ब्रह्मा के सिर से तो मनु प्र प्रकट हो रहे है जैसे कि आप यहां से देखी सकतो वाटर एमिनेट्स फ्राम दे फीट आप दी बुद्धा यानि आप देख सकतो कि बुद्धा के पेर से तो यहां पर पानी तक प्रकट हो रहा है और बाजू अस अगनी तो भया यह कौन सी साइन से मुझा थुरा बता देना क्योंकि यहां तो कुछ और ही प्रकट हो रहा है पैर से पानी होने का प्रकट का साइंस मुझा समझा नेगे नव बहुत तो मैं समझ जाओंगा जबकि अगले स्क्रप्चर में आप देखी पा रहे हो कि बुद्ध इतने उस टाम का सूपरमैन था यह आपने बिलकुल सही सुना सूपरमैन नाम की मुवी बुद्ध से ही इंस्पार हुई थी क्योंकि बुद्ध तो अपने भाई को पीट पे बिटा कर ही स्वर्ग ले ज अगला महान साइंस तो आप यहां पे खुदी देख सक रहे हो जबकि नॉर्मल बच्चे पेट से पैदा होते हैं वही बुद्ध पीट से पैदा हो रहे हैं जैसा कि आप यहां पे मूर्ती पे देखे सकतो यह है हमारी माया देवी और यह है हमारे प्यारे प्यारे बुद् वैसे हमें इस पर शक नहीं करना चाहिए क्योंकि ये भी बुद्धा भाई का कोई साइंस ही होगा आईए बात करते हैं अगले विज्ञान की जैसा कि आप यहाँ पर देखे सक्र कोई श्रीला लेक में ऐसा दिखा जा रहा है कि एक हाती माया देवी के गर्व में प्रवेश कर रहा है वैसा इस चेत्र को देखके मुझे ऐसा लग रहा था कि मानो स्पेस से कोई मीटियोर या अस्ट्रोयडा के धर्ती पर जैसे गर्ती है उसी प्रकार से तूसित लोग से आया हुआ हाती माया देवी के गर्व में ही प्रवेश कर रहा है तो भाईया ये वाली भी साइंस मुझे जरूर समझा ही देना इसके बाद उस हाती ने कैसे उसके गर्व में प्रवेश किया और तता माया देवी तो अपने सपने में देखा ही क्या इसका भी वर्णन यहां पर देख रहा अपसे सकती ही है जिवकि इसका भी जवाब मैं जरूर चाहूंगा नव बॉद्ध से कि भाईया यह भी हमें समझा देना कि भला हाती गर्व में प्रवेश करके ऐसी हरकते कैसे कर सकता है तो इसमें भी कोई साइनसी होगा हमारे बुद्ध भाईया का बौदी सत्व का क्यों है ना अगले स्कॉप्चर मैं बच्छे से देखी सकते जो बुद्ध या फिर तथाकति नौव बौद्ध यह बोला करते थे कि हमारे बुद्ध तो स्वर्ग को मानते ही नहीं थे जबकि तुम्हारे बुद्ध इतने बड़े जूटे थे कि खुदी जाके स्वर्ग गए स्वर्ग से घुमके वह आ भी गए जैसे कि आप यहाँ पे देखी सकते हो कि यहाँ पे इस क्रप्चर में यह बता जा रहा है कि त्रैश्ट रमिशा नाम के स्वर्ग से बुद्ध आसमान से उतरते हुए दिखाई दिये गए है जैसे कि आप यहाँ पे देखी सकते हो तो भाईया एक बात बता ना बुद्ध ने बोला ता स्वर्ग नहीं होते नर्क नहीं होते लेकिन भाईया खुदी स्वर्ग माया देवी को जाके पीच करके वापस भी आ रहे है तो भाईया मुझे कुछ समझ में नहीं यह वाला साइंस भी अगला बरिया साइंस भी आप यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर गौतम बुद्ध घोरे पर बैठे हुए है और एक भगवान घोरों के दोनों टांगों को लेके नीचे करना क्या चाहरे है मुझे यह समझ नहीं आया अभी तक कि यहाँ पर देखी सकते हो कि बौतम बुद्ध तो घोरे को पर बैठे हुए है लेकिन घोरों के टांगों के नीचे एक भगवान घोरों के टांग पगर के क्या कर रहे है इसमें कौन सा साइंस है यह आज तक मुझे समझ भी नहीं आया अक्सर कुछ तताकते नवबध हमारे हनुमान जी पर भी आक्षिप लगाय करते है कि तुमारे हनुमान जी कैसे असुरों को उठा उठा के फेक देते थे बरे बरे पहार उठा लेते थे यह तो बरहा ही इंसेंटिफिक है लेकिन मुझे यहां जरूर बताना कि यहां पर गौतम बुद्ध के कुछ भाई ही सिधार्थ सिधार्थ गौतम बुद्ध एक हाती को हर्ड करके ओवर दिस सेवें वाल्स और सेवें मोट्स अफ दे सिटी वेरी फार अवे तो सेफ दीजन स्वाम इस तेंज और यहां पर क्या लिखा जा रहा है तो भाईया इसमें कौन सा साइंस है कि आप हाती को घूमा के ही बार फेक दो यह तो रियल लाइट में भी पॉसिबल नहीं है जैसा कि आप यहां पर देखी सकते हो तो नव बॉद इसका भी साइंस मुझे जरूर आप लोग एक्स्प्लेंड करिएगा गौतम बुद इतने रैशनल थे या इतने महान साइंटिस्ट है कि सर्फ के काटे हुए जहर को काटने के लिए पकाना खिलाने की बात तक करते थे और मूत्र पिलाने की बात तक भी करते थे तो भाईया ये कौनसे मेडिकल सदेशन है ये भी मुझे जरूर बताईएगा कि भाई उस टाइम पे जहर अगर किसे साप ने आपको काट ले तो पिखाना ही खिला दो और मूत्र ही पिला दो तो भाईया ये साइन्स भी मुझे जरूर समझाईएगा गौतम बुद्ध का महान साइन्स जैसा कि आप लेकी सकतो यहाँ पर पॉस करके आप लोग पढ़ लीजिएगा और भी महान महान चीज़े जो है ये हमारे गौतम बुद्ध जी के तो आज की वीडियो हम यही तकी रखेंगे और नव बौत दो ये तक तो आज अभी तक बस एक ट्रेलर था अभी तो हमारे पास अभी और ऐसे रेफरेंस परे हुए है और आगे आगे देखते जाओ कि तुम लोग के तथा कतिर नव बौत गरंद को हम किस तरह के एक्सपो इन से कितना है लेकिन बस इतना ही काफी नहीं है हम लोग अभी और लाने वाल है ऐसा ही कुछ रिफरेंस तब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और चैनल को शेड़ भी कर दीजिए